हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to EduVerse channel. मैं आपका एजुकेटर, आपका दोस्त सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे EduVerse चैनल पे। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि हमने kiran के द्वारा जो पब्लिश की गई है ऑब्जेक्टिव कंप्यूटर किताब की हम कवर कर रहे थे, MCQs को कवर कर रहे थे। हर वीडियोस में मैं 50 MCQs with detail explanation के साथ मैं आपके सामने लेकर आ रहा था। तो उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज का लेक्चर जो थर्ड होगा, जिसमें हम 100 से लेकर, ओके, सो 100 से लेकर 150 तक जितने भी हैं सारा कुछ हम कवर करेंगे दोस्तों इसमें। ओके, सो 100 से, एक मिनट मैं थोड़ा इसको चेंज कर लेता हूँ, दिखाई नहीं दे रहा इधर। ओके, सो 100 से लेकर 150 तक जितने भी MCQs हैं विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ मैं इस वीडियो में आपको पढ़ाऊंगा। उम्मीद है कि आपने मेरे जो प्रीवियस वीडियोस हैं, जो हमने 1 टू 50 कवर किया था, फिर उसके बाद 50 से 100 कवर किया था, दोनों वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हमारे चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो उसका ये थर्ड पार्ट रहेगा दोस्तों। Okay, this is the third part जिसमें हम डिस्कस करेंगे 100 टू 150 क्वेश्चंस, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इसमें आपको कई तरह के, अ, फुल फॉर्म्स देखने को मिलेंगे और कई तरह के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि कंप्यूटर एक ऐसा सब्जेक्ट है दोस्तों जो हर एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं 2 3 4 5 क्वेश्चंस तो आ ही जाते हैं। चाहे वो आप SSC एग्ज़ाम्स ले लीजिए, ओके, या फिर IBPS के एग्ज़ाम्स ले लीजिए। ओके, एक ऐसा स्टैटिक पार्ट समझ लीजिए आप, ओके, ऐसा एक सब्जेक्ट है जो कई सारे बच्चे डर जाते हैं इसको, राइट। डरने की कोई बात नहीं है और आपको जो है कोई IT professional बनना नहीं है इसमें, या फिर आपको कोई सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी सीखना नहीं, जस्ट बेसिक नॉलेज आपको पूछा जाता है, राइट। बस थोड़ा बहुत आइडिया रख लीजिए और जो क्वेश्चंस मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ वो सारे प्रीवियस एग्जाम्स में भी पूछे गए हैं, तो उसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा, then definitely जो है आप इजीली इसको क्रैक कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। अ, शुरू करने से पहले अगेन रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Let's start दोस्तों। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप, MICR का फुल फॉर्म आपको पूछा जा रहा है। फुल फॉर्म नहीं बट के सी का जो है क्या हो सकता है फुल फॉर्म, ये पूछा है। तो MICR का मैं आपको फुल फॉर्म यहाँ पे लिख के बता देता हूँ नीचे। So MICR is nothing but magnetic, okay, ink character दोस्तों, ओके, कैरेक्टर रिकग्निशन। तो इससे आपको अभी तक पता चल चुका होगा कि सी का फुल फॉर्म क्या है, कैरेक्टर। अगर आपको कल के रोज़ पूछे कि यम का क्या है फुल फॉर्म तो मैग्नेटिक, अगर आपको कल पूछे आर का क्या है तो रिकग्निशन, ओके, आई का क्या है, इंक है। तो अलग-अलग याद रख लीजिए, क्योंकि ऐसा ही क्वेश्चन आपको रिपीट होगा, इसकी गारंटी तो नहीं हो सका, हो सकता है, बट आपको फुल फॉर्म भी याद रखना ज़रूरी है, राइट, ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। देखिए एम आई सी आर होता क्या है दोस्तों, एक कैरेक्टर रिकग्निशन टेक्नोलॉजी है। क्या है ये? कैरेक्टर रिकग्निशन टेक्नोलॉजी, जिसे हम सी आर टी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सी आर टी कहते हैं। ओके, जो कि मेनली बैंकिंग इंडस्ट्रीज में यूज़ किया जाता है और for processing and clearing the cheque. क्या करने के लिए? Processing and clearing the cheque, cheque के लिए क्लियर के लिए यूज़ किया जाता है। एट द आपने देखा होगा M I C R characters can easily be read. आपको आ, वहाँ पे बॉटम ऑफ द आपने चेक देखा होगा तो चेक के बॉटम के अंडर आपको नीचे की तरफ एम आई सी आर के कोड्स लिखे होते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। So in order to those the font for a sentence in a Word document is, so अगर आप फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं या फॉन्ट चूज करना चाहते हैं तो वर्ड डॉक्यूमेंट में कहाँ पे आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन वन हो गया, select font in the format menu. ऊपर आपको फॉर्मेट मेन्यू रहेगा, उसमें आपको फॉन्ट का एक ऑप्शन रहेगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ही आपको साइज लिखा जाएगा, तो वहाँ पे अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो you can you know change the font size, everything you can do it. उसके बाद function of a screen saver in a computer system क्या होता है? देखिए स्क्रीन सेवर क्या होता है पहले वो जान लीजिए। Screen saver is nothing but it's an animated image दोस्तों, ठीक है। स्क्रीन सेवर क्या होता है? इट्स एक एनिमेटेड इमेज हो या फिर डेस्कटॉप पे जो भी इमेजेस आप रखते हैं, जो slide show, automatic slide show on हो जाता है। जब भी आप कोई एक्टिविटी नहीं करते हैं ना डेस्कटॉप पे, माउस आइडल हो जाता है फॉर टेन टू ट्वेंटी मिनट्स, तो स्क्रीन सेवर ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है। तो उसका फंक्शन क्या है ये आपको पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन वन है दोस्तों, to show interested animation on screen. Next, inventor of W W W. Inventor of W W कौन है दोस्तों? करेक्ट आंसर है इसका that is option one, Tim Berners Lee. Okay, so W W का फुल फॉर्म आप सभी लोग जानते हैं, फिर भी मैं बता देता हूँ, वर्ल्ड वाइड वेब। ओके, इसका फुल फॉर्म है। इसको ईजाद किसने किया था, इन्वेंट किसने किया था? टिम बर्नर्स ली ने, जो कि एक इंग्लिश कंप्यूटर साइंस साइंटिस्ट है दोस्तों, राइट। और इन्होंने जो है मार्च 1989 में, कब? मार्च 1989 में जो है इसका ईजाद की थी, उसका इन्वेंट किया था। इसके अलावा भी और एक इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन आपको पूछा जाता है जिसका है क्या कहते हैं, H T T T P. Okay, H T T P का भी फुल फॉर्म बहुत बार पूछा है दोस्तों। इसका क्या फुल फॉर्म होता है, देखिए मैं लिख के दिखा देता हूँ। Hyper, okay, hyper text, okay, hyper text transfer protocol, right. इसका ये भी याद रख लीजिए आप, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा गया था SSC एग्जाम्स में। चलिए, ये इंटरनेट से रिलेटेड होता है एच टी टी पी। आपने देखा होगा जब भी आप कोई सर्च बार में देखते हैं तो एच टी टी पी डॉट या फिर सेमी कोलन इस तरह से आपको दिखाई देता है। चलिए next, there are viruses that triggered by the passage of time on certain date, उसको हम क्या कहते हैं? टाइम बॉम्ब्स कहते हैं। टाइम बॉम्ब्स, देखिए टाइम बॉम्ब्स का अगर जनरल मतलब निकालें तो किसी टाइम पे जो है फटने वाला बॉम्ब, यानी टाइम सेट कर दिया जाता है उसमें, राइट। वो पर्टिकुलर टाइम पे सपोज मान लीजिए you know afternoon दो बजे हो गया या तीन बजे हो गया, उस टाइम पे फटना है बॉम्ब। तो इसी तरह वायरस भी जो है जब कंप्यूटर सिस्टम में एंटर होता है तो उसके अंदर एक टाइम फिट कर दिया जाता है कि शाम के पाँच बजे या फिर रात के बारह बजे आप इसको एक्टिवेट होना है, तो वो एक्टिवेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली।
Next, downloaded images can be inserted in Word document by using dash, by using picture option, याद रख लीजिए। ओके, तो आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आपने देखा होगा तो इंसर्ट इमेजेस आपको ऑप्शन मिलेगा, तो वहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो पिक्चर ऑप्शन आ जाएगा। Next, which of the following is not related to text formatting. जी हाँ, ओके, देखिए फॉर्मेटिंग का मतलब क्या होता है वो पहले जान लीजिए। फॉर्मेटिंग इज नथिंग बट अगर आपको कोई टेक्स्ट को ओके स्टाइलिश बनाना है या फिर अच्छे से दिखने, फॉन्ट चेंज करना है, उसका स्टाइल बढ़ाना है, उसको इटैलिक्स में लिखना है, बोल्ड में लिखना है, ये सारा कुछ टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के अंडर आता है। ओके, सो क्या क्या मेथड्स होते हैं टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के, वो इंपॉर्टेंट है जान लेना। देखिए पहला जो है आपको font change. Okay, so number one मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ, फॉन्ट चेंज, ये भी एक टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है, राइट। नेक्स्ट हो गया font colouring. Okay, font colouring भी आप जो है इसको स्टाइलिश बना सकते हैं। दूसरी बात, तीसरी जो बात होगी वो है स्पेसिंग। स्पेसिंग मतलब लाइन स्पेसिंग, लाइन के बीच में कितना स्पेस होना चाहिए, राइट, या फिर पैराग्राफ स्पेस स्पेसिंग। बट यहाँ पे देखिए ऑप्शन फोर जो है सर्चिंग लिखा हुआ है, तो searching is not a text formatting दोस्तों। ओके, चलिए नेक्स्ट वन not eight की बात करें तो E D I stands for, E D I का फुल फॉर्म क्या है ये आपको पूछा जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज, तो option two is the right answer दोस्तों। इसका मतलब क्या है, ई डी आई क्या होता है, it will transfer the data. क्या करता है ये, it will transfer the data from one computer to another computer. Okay, so एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक डेटा को ट्रांसफर करता है, right, by standardise message format. EDI permits multiple companies. Okay, कई तरह के डिफरेंट कंट्रीज में भी आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, ताकि जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं आप एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर्स में ट्रांसफर कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हो गया how can you increase the font size of selected text in the Word document by one point every time. दोस्तों किस तरह से आप इसको इंक्रीज कर सकते हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर है option one. Okay, font size increase करना है तो इसका जो शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस क्लोज ब्रैकेट हो गया, डिक्रीज करना है तो कंट्रोल प्लस ओपन ब्रैकेट, ठीक है, ये यूज़ कर ले सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इन डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, जी हाँ बहुत इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है। The content and the location of the data is defined by, तो करेक्ट आंसर है इसका that is option four meta data. ठीक है, समझ में आ गया। Meta data is nothing but it summarise the basic information about data, ताकि आपको कोई कुछ डेटा के ऊपर काम करना है तो उसके बारे में समरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी मेटा डेटा में। ओके, और डीबीएस का मतलब क्या होता है ये भी जान लीजिए, फुल फॉर्म तो यही है दोस्तों, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, इसका फुल फॉर्म है डीबीएस का। सो एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जहाँ पे आपको कई तरह के डेटा को क्रिएट कर सकते हैं, आप मैनेज कर सकते हैं, ठीक है, और उसको जो है you can represent the other data also, right. So this is everything consistent DBMS. Next, background of screen is known as, option क्या है? बैकग्राउंड ऑफ स्क्रीन को क्या कहते हैं हम लोग? ऑप्शन 3, ओके, डेस्कटॉप, या फिर वॉलपेपर और background on screen is also known as desktop भी कहा जाता है इसको, या फिर आप इसको एक और शब्द से जान सकते हैं, क्या है वो? डेस्कटॉप बैकग्राउंड, ये भी याद रख लीजिए, डेस्कटॉप बैकग्राउंड भी आप कह सकते हैं इसको। ओके, सॉरी, चाहे वो फोटो हो, ड्राइंग हो, कुछ भी हो, आप डेस्कटॉप बैकग्राउंड रख सकते हैं। Next, UNIVAC stands for, UNIVAC होता क्या है? देखिए यूनिवैक का फुल फॉर्म है universal automatic computer. Universal automatic computer जो कि पहला फर्स्ट कमर्शियल कंप्यूटर है। ये पहले भी मैंने आपको पढ़ा चुका हूँ, फर्स्ट कमर्शियल कंप्यूटर है। किसने इसको इन्वेंट किया? प्रेस्पर इसका नाम है और दूसरे का नाम क्या है? John. Okay, Presper and John दोनों ने मिलके इसको इन्वेंट किया था, राइट। एंड पहली बार जो इसको फर्स्ट यूनिवैक 1 जो बनाया गया था, कब बनाया गया था? जून 14, 1951 में इसको डेवलप किया गया था। Okay, this are very very important point which have discuss now. तो उम्मीद है कि आपको क्लियर हो गया होगा यूनिवैक क्या होता है, फर्स्ट कमर्शियल कंप्यूटर है। चलिए next, the time taken for hard disk controller to locate a specific piece of store data is known as, option 3 हो गया दोस्तों, सीक टाइम कहते हैं इसको। Okay, okay, when anything is read और रिटर्न टू ए डिस्क ड्राइव, कोई भी डिस्क ड्राइव ले लीजिए आप, ओके, इस पे आपको कोई भी, अ, यू नो, कोई डेटा आपने सेव किया है, कोई डेटा आपने इसको रीड करवाया है, राइट करवाया है डिस्क में, नहीं। So the read and write head of the disk needs to move to the right position, the actual physical position of the read and write data, इसको हम क्या कहते हैं? सीक टाइम कहते हैं। ओके, चलिए, which of the following is not a computer language, कौन सी कंप्यूटर लैंग्वेज नहीं है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 हो गया। इंटरमीडिएट लेवल लैंग्वेज कोई ऐसा होता नहीं, या तो आपको लो लेवल लैंग्वेजेस होते हैं या तो आपको हाई लेवल लैंग्वेजेस होते हैं दोस्तों, राइट। तो high level language computer program क्या होता है? Design for a specific job जो कि इजीली अंडरस्टैंड हो जाए। ओके, इट्स, uh, ज़्यादातर आपको high level language human understandable बनाते हैं, ठीक है। ये कौन से अंडरस्टैंडेबल होते हैं? ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल होते हैं। लो लेवल लैंग्वेज जो प्रोग्राम है, ओके, विच एक्चुअली जो है ये आपको कंप्यूटर की समझ में आने के लिए इसको डिज़ाइन किया जाता है, जैसे मशीन लैंग्वेज हो गया, ओके, या फिर असेंबली लैंग्वेज हो गया, इस तरह के लैंग्वेजेस को हम क्या कहते हैं? लो लेवल लैंग्वेजेस कहते हैं। चलिए next, storage capacity of magnetic disk depends on, किन चीज़ों पे डिस-, अ, डिपेंड होता है स्टोरेज जो कैपेसिटी होती है ना मैग्नेटिक डिस्क, ये चारों चीज़ों पे डिस-, अ, डिपेंड होता है, यानी तीनों चीज़ों पे। So option 4 is the right answer. Okay, चलिए एक एक के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। पहला है tracks per inch of surface. दोस्तों tracks per inch of surface का मतलब ये होता है कि, अ, सरफेस पे कितने नंबर ऑफ ट्रैक्स होते हैं उतनी नंबर ऑफ की आपकी मेमोरी होती है दोस्तों, right. So greater the number of tracks, याद रख लीजिए, greater the number of tracks the greater the storage capacity. ठीक है, पहला हो गया। नेक्स्ट देखते हैं bits per inch of tracks, यानी स्टोरेज कैपेसिटी जो है नंबर ऑफ बिट्स के ऊपर भी डिपेंड होता है। 8 बिट है, 16 बिट है, 32 बिट है, जो बिट्स होते हैं ना उसके अलावा कितने भी बिट्स हों उसके ऊपर भी होता है। So both are directly proportional, so bits are directly proportional to storage capacity, ये भी जान लीजिए आप। नेक्स्ट थर्ड ऑप्शन जो है disk pack in disk surface, ये भी इंपॉर्टेंट है। The more the disk surface, disk surface कितना बड़ा हो सकता है उतनी बड़ी मेमोरी उसकी होती है। ठीक है, क्लियर हो गया तीनों पॉइंट्स। तो चारों के ऊपर डिपेंड्स होता है, तीनों के ऊपर डिपेंड होता है। चलिए, which of the following is program that copy itself over and over eventually causing the computer to crash. ये मैंने पहले भी बोल दिया था आपको, वॉर्म इसका राइट आंसर है दोस्तों। वॉर्म क्या करता है, कॉपी करता है, program which copy itself over and over. चलिए next, which of the following is an application that causes collection of multiple media sources like text हो गया, ग्राफिक्स हो गया, इमेजेस हो गया। तो करेक्ट आंसर है इसका that is option 1, multimedia application. Okay, multimedia applications application which uses the collection of multimedia sources like text, graphics, images, sound, जो भी है, जो भी क्रिएटिविटी फॉर्म में हो या प्रेजेंटेशन फॉर्म में वो होता है, राइट। चलिए next, which of the following is the process of changing the amplitude और फ्रीक्वेंसी और a place of carrier in wave in accordance with intensity of signal की बात करें तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन 2 हो गया दोस्तों, मॉड्यूलेशन इनको कहते हैं, याद रख लीजिए। ये ज़्यादातर आपने, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में आपने सुना होगा दोस्तों, ज़्यादातर ये मॉड्यूलेशन का चक्कर है, राइट। सो मॉड्यूलेशन का process is nothing but it's a process of varying one और more properties of periodic wave form. Okay, wave form के अगर प्रॉपर्टीज़ को आप वेरी करना चाहते हैं, ओके, उसको हाई मॉड्यूल पे लेके जाना चाहते हैं या फिर लो मॉड्यूल पे लेके जाना चाहते हैं, तो आप मॉड्यूलेशन की मदद से ये कर सकते हैं। इसको करने के लिए एक डिवाइस होता है, उसका नाम है मॉड्यूलेटर, ये भी याद रख लीजिए। क्या होता है वो, modulator. This is also very very important. चलिए next, which of the following is an identifier for a particular network and is used to identify computers on the internet. Okay, एक इंटरनेट, अ, आइडेंटिफाई करने के लिए एक पर्टिकुलर नेटवर्क आपको या फिर आइडेंटिफायर दिया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, आईपी एड्रेस कहते हैं दोस्तों। याद रखिए, हर कंप्यूटर का, हर कंप्यूटर का, हर लैपटॉप का, हर चीज़ का जो है आईपी एड्रेस होता है आपको। इसी तो ट्रैक करते हैं ना मूवीज़ में, आपने देखा होगा कि आईपी एड्रेस ट्रैक करो कहाँ पे है, राइट। तो आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल। क्या होता है, internet protocol is the full form. ठीक है, ये भी याद रखिए, एक यूनिक एड्रेस होता है हर कंप्यूटिंग डिवाइस के लिए, अलग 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 जनरेट किया जाता है दोस्तों, राइट। पर्सनल कंप्यूटर्स हो गया, टैबलेट्स हो गया, स्मार्टफोन्स हो गया, ये भी हो, I M E E number जो बोलते हैं ना हम लोग, उसी तरह का होता है, राइट। चलिए, which of the following is a collection of programs that manages the database structure and control access to data store in database. तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन में डी बी एम एस, पहले ही मैंने आपको समझा दिया था। नेक्स्ट, RBI Propose to set up NPCI. So NPCI का फुल फॉर्म क्या है ये आपको बोलना है दोस्तों। तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option 1, National Payments Corporation of India. Okay, National Payments Corporation of India ये आरबीआई के द्वारा एक, अ, you know, बनाया गया है, प्रमोट किया गया है। One of the pioneer organisation इसको माना जाता है दोस्तों in the field of retail payments. Okay, retail payment. और इसको किसके तहत बनाया गया? अंडर सेक्शन 25 कंपनीज एक्ट के तहत इसको डेवलप किया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। So which of the following is a popular DOS based spreadsheet package की बात करें तो ऑप्शन 5 हो गया दोस्तों, लोटस 123। ओके, सो लोटस 123। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका। So which of the following is not a component of computer system? Coaxial cable दोस्तों। देखिए हार्डवेयर हो गया, सॉफ्टवेयर हो गया, डेटा हो गया, ये सारा कुछ जो है कंपोनेंट होता है। कोएक्सियल केबल कहीं नहीं होता है कंप्यूटर में। ठीक है, चलिए which of the following is set of programs developed to help manager of organisation integrate and analysis unstructured data from many resources की बात करें तो ऑप्शन 4 हो गया दोस्तों, डी एस एस इसे कहते हैं। Okay, so D S S the correct answer. इसका फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ। इसका फुल फॉर्म है decision okay support system. Okay, decision support system is the full form, याद रख लीजिए। बस आप डेफिनेशन याद कर लीजिए, उतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, उसको फुल फॉर्म में है। Which of the following is a signal informing a program that an event has occurred? तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन 2 होगा दोस्तों, इंटरप्ट इसे कहते हैं, interrupt. Which of the following keyboards is used for most of IBM compatible computer systems की बात करें तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन 2 क्यूआरटी हो गया। Okay, next which of the following methods is used to integrate external tools into an application of computer system? तो करेक्ट आंसर है इसका option 3, object linking and embedding. Okay, चलिए next, binary code in which bits are arranged in such a way that only one bit changes at a time when change is made from number to the next is called. तो करेक्ट आंसर है इसका दैट इज ऑप्शन 2 हो गया दोस्तों, ग्रे कोड इसे कहते हैं। Okay, the reflected binary code जो बोलते हैं ना आरबीसी, इसे हम रिफ्लेक्टेड बाइनरी कोड भी कहते हैं। लिख लीजिए यहाँ पे रिफ्लेक्टेड बाइनरी कोड भी कहते हैं। Okay, it is also called as grey code. Okay, इसमें जो है bits are arrange such a way that only one bit changes at a time, एक बिट आपको एट ए टाइम चेंज की जा सकती है। ठीक है, चलिए next, which of the following is not a search engine? कौन सी सर्च इंजन नहीं है? याहू सर्च है आपको, गूगल है, लाइव सर्च है। तो option 1 is the right answer, about U S dot O R G is not a search engine. Okay, search engine का मतलब क्या होता है थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सर्च इंजन की मदद से it's nothing but it's kind of a program ही है वो। Okay, search engine is also a program, जहाँ पे आपको कीवर्ड्स होते हैं सर्च करने के लिए एक एड्रेस बार आपको दिया जाता है, इस तरह से एड्रेस बार आपको दिया जाता है। ओके, यहाँ पे आप कोई भी सर्च कर सकते हैं दोस्तों, अ, कोई भी लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स हो, कोई भी हो, वहाँ पे सर्च कर, बिंग ओके, यहाँ पे लिख लीजिए one of the most famous Bing भी जो है एक सर्च इंजन है। ओके, चलिए नेक्स्ट, Which of the following is a ability to limit and control the access to host system and application via communication link की बात करें तो ऑप्शन थ्री हो गया दोस्तों एक्सेस कंट्रोल। ओके, चलिए, which of the following types of mouse use photodiodes and LED technology to detect movement की बात करें तो करेक्ट आंसर है इसका दैट इज ऑप्शन वन हो गया optical. Okay, optical mouse is a computer mouse which uses a light source. Okay, जिसे हम क्या कहते हैं एलईडी। एलईडी का फुल फॉर्म क्या है ये भी एक बार पूछा था एग्जाम में, तो लाइट एमिटिंग डायोड है, याद रख लीजिए। क्या है इसका? Light emitting diode. Okay, light emitting diode हो गया। चलिए next, dash run the search string against the database, return a list of resource that match the criteria and display the result for the user. तो दैट इज ऑप्शन टू हो गया दोस्तों, सर्च इंजन, मैंने अभी आपको बताया था। Which of the following process marks the track and sector of new blank disk की बात करें तो ऑप्शन थ्री हो गया दोस्तों, फॉर्मेटिंग। ओके, फॉर्मेटिंग। चलिए next, computer software for which human readable source code is made available under a copy light या copyright not light licence and permit the user to use and change the improve software is called. Okay, कोई भी सॉफ्टवेयर है अगर आप उसको जो है कॉपीराइट में है, अगर सपोज मान लीजिए मैंने एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया है फॉर पेमेंट के लिए, ओके, जैसा गूगल पे है, जैसा फ़ोन पे है, उसी तरह मेरा कुछ, मेरा नाम शाहबाज है तो एस पे मैंने डेवलप किया, ठीक है। अगर आप उसको डेवलप करना चाहते हैं, क्योंकि इस, ये तो मेरे नाम पे कॉपीराइट है ना, किसी को यूज़ करने नहीं दूंगा मैं, राइट, इसको कोई मिसयूज़ नहीं कर सकता, मेरे नाम पे चलेगा, जो भी क्रेडिट है मुझे मिलेगा। अगर आप उसको यू नो परमिट लेके उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं या फिर उस सॉफ्टवेयर को डेवलप करना चाहते हैं और भी ज़्यादा फीचर्स लाना चाहते हैं, तो मैं इस सॉफ्टवेयर को जो है एक कैटेगरी के अंडर लाना पड़ेगा। वो कौन सी कैटेगरी है? Option one, open source software कहते हैं दोस्तों उसको। ओके, जब मैं अपने आप को जो है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर में डेवलप करूंगा तब फ्यूचर में कोई भी जो है इसको डेवलप कर सकता है या इम्प्रूव कर सकता है। चलिए next, which is a save document command in Microsoft Word. ये तो बहुत ही आसान है, कंट्रोल एस दबाएंगे तो सेव डॉक्यूमेंट हो गया, ठीक है। चलिए शॉर्टकट की होता है वो डॉक्यूमेंट सेव करने के लिए। नेक्स्ट है, which sign is used for calling out user names in Twitter. Twitter में कौन सा साइन यूज़ करते हैं दोस्तों? टैग किया जाता है ना, किसी बड़े बड़े लोगों को अगर आप टैग करना है, ओके, कोई सीईओ हो गया कंपनी का या, या फिर आपको प्राइम मिनिस्टर को टैग करना है, किसी को टैग करना है, तो आप क्या सिंबल यूज़ करेंगे? At the rate symbol use करेंगे दोस्तों। Okay, at the rate symbol use किया जाता है। Next, operating system used most commonly in smartphones, कौन सा कॉमनली यूज़ किया जाता है? एंड्रॉयड ही तो यूज़ करते हैं ना सबसे ज़्यादा। विंडोज़ तो सिस्टम्स का होता है, कंप्यूटर्स का, राइट। iOS तो एप्पल होता है, लाइनक्स भी जो है लैपटॉप्स और डेस्कटॉप्स के होते हैं। फ़ोन्स में Android. Which is not a web browser आपको पूछा जा रहा है दोस्तों। Option three, Facebook is not a web browser. Facebook क्या है? Facebook is nothing but it's a social media platform जहाँ पे आपकी भावनाएं या फिर आप जो भी शेयर करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। It's not a web browser दोस्तों, राइट। यहाँ पे आप कोई सर्च नहीं कर सकते। फायरफॉक्स हो गया, क्रोम हो गया, it's a web browser. Safari हो गया जो कि ऐप आईफोन जो होता है ना, एप्पल आईफोन, उनका जो है वेब ब्राउज़र का नाम होता है सफारी।
चलिए, resolution of digital camera is measured in option one MP दोस्तों, मेगापिक्सल्स में इसको मेजर किया जाता है। किसमें, कितने मेगापिक्सल कैमरा है आपने बहुत बार पूछा होगा जब भी आप मोबाइल ले रहे होंगे, राइट। एमपी का फुल फॉर्म है megapixel. In Microsoft Word dash provide tools for formatting like bold, italic, underline etcetera. तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री फॉर्मेटिंग टूल बार दोस्तों। Computers and communication technology affect our lives in ways that include in the way we learn and shape course of learning to our own interest की बात करें तो इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज, एक मिनट, दैट इज एजुकेशनल हो गया दोस्तों। ओके, एजुकेशनल कोर्स कोर्सेज के प्रोग्राम्स के बारे में उन्होंने बताया है। And in Microsoft Word dash provides option to switch to normal web layout या फिर लेआउट में आप स्विच होना चाहते हैं तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन टू व्यू बटन्स आपको रहेंगे, वहाँ पे आप जो है नॉर्मल व्यू से वेब लेआउट में जा सकते हैं, राइट, पोर्ट्रेट में जा सकते हैं, आउटलाइन देख सकते हैं आप, राइट, सब कुछ जा सकते हैं। Next, in I P V six internet protocol address have a length of, कितना लेंथ होनी चाहिए ये, ऑप्शन थ्री हो गया वन ट्वेंटी एट बिट्स दोस्तों, राइट। सो I P V six क्या होता है, वो इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन सिक्स होता है, उसका फुल फॉर्म अगर आप देखेंगे तो ये हमेशा जो है वन ट्वेंटी एट का बिट एड्रेस यूज़ करता है, one twenty eight bit address use करता है दोस्तों, right. And represent eight groups of four hexadecimal digits की तरह वो रिप्रेजेंट करता है। पहले आई पी वी फोर भी हुआ करता था, अभी आई पी वी सिक्स आ चुका है। चलिए, web applications are design to interpret dash to display text, images etcetera. तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन वन एच टी एम एल हो गया दोस्तों। ओके, सो इसका फुल फॉर्म भी जान लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एच टी एम एल क्या है, that is hyper text okay markup language, hyper text markup language हो गया, ठीक है। Next, in Microsoft Word dash celling allows it's to align the text at particular point to create a tabular layout की बात करें तो ऑप्शन वन टैब्स, टैब्स यूज करके हम पर्टिकुलर uh, पॉइंट पे जो है टेबुलर लेआउट बना सकते हैं। In Microsoft Word font style, font हो गया, उसका साइज हो गया, फॉन्ट कलर हो गया, ये किसके अंडर आपको देखने को मिलेगा, कौन सा ऑप्शंस के अंडर आप देख सकते हैं, तो ऑप्शन वन हो गया दोस्तों कैरेक्टर फॉर्मेटिंग के अंदर आप देख सकते हैं। ओके, सो कैरेक्टर फॉर्मेटिंग में फॉन्ट स्टाइल, साइज, कलर, ये सब कुछ होता है, right. And using this formatting menu में आप जाकर इसको क्लियरली देख सकते हैं। ओके, और फॉर्मेटिंग क्यों यूज़ करते हैं मैंने पहले बताया था आपको, ताकि अपीयरेंस को एनहांस कर सकें, राइट। चलिए next, in Microsoft Word under character formatting dash is use to underline some particular text की बात करें तो ऑप्शन टू हो गया दोस्तों underline text. Okay, next, which company was recently implicated in a global data theft crime, तो ऑप्शन फोर हो गया दोस्तों कैम्ब्रिज एनालिटिका। ओके, कैम्ब्रिज एनालिटिका जो है, जो कि सी ए आपने बहुत बार देखा होगा, कैम्ब्रिज एनालिटिका सी ए के नाम से इसको जाना जाता है। ये एक ब्रिटिश पॉलिटिकल कंसल्टिंग फर्म है जो कि मार्च 2018 में इसको बनाया गया था। ओके, 2018 में, अक्यूज्ड ऑफ डेटा थेफ्ट।
सॉरी नॉट बनाया गया था इसको 2018 में जो है it was accused of data theft when the New York Times and the Observer reported that it had acquired and used personal data about Facebook users दोस्तों। तो इन्होंने क्या किया, जितने भी फेसबुक यूजर्स थे ना, तो वहाँ का जो उनका पर्सनल डेटा होता है, जैसा मेरा और आपके लॉगिन आईडीज होते हैं वहाँ पे, हमारे जितने भी पर्सनल डेटा से हैं, डेट ऑफ बर्थ हो गया, सब कुछ इन्होंने चुराया था दोस्तों। ओके, इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया था 2018 में, मार्च में ये हुआ था, राइट। तो इसीलिए फर्स्ट में 2018 में इनका ऑपरेशंस भी क्लोज हो गए थे। फर्स्ट में 2018 को इनके ऑपरेशंस भी क्लोज कर दिए गए थे। ओके, चलिए, सो बोलते हैं ना data is a new oil, तो डेटा से बहुत कुछ कर सकते हैं आजकल। Who is the inventor of world wide web? अभी मैंने बताया था, आई थिंक मैं हमारा स्टार्टिंग क्वेश्चन यही था, राइट। टिम बर्नर्स ली, इन्होंने इन्वेंट किया। Which of the following is a file extension of M S Excel? M S Excel की फाइल एक्सटेंशन कौन सी होती है? बहुत बार आपने देखा होगा बट ध्यान नहीं दिया होगा। Option 2 is the right answer, dot X L S X, ठीक है, याद रख लीजिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का ये एक्सटेंशन होता है, right. So this are files use in Microsoft Excel. 2007, 2013 जो भी एडवांस वर्जन आए उसमें यूज़ किया जाता है, राइट। उससे पहले के अगर आप देखेंगे तो 1997 से लेके 2003 तक, ओके, कौन सा एक्सटेंशन यूज़ किया जाता था? डॉट एक्स एल एस किया जाता था, ठीक है। अभी सिर्फ एक्स लगा दिया है एक्स्ट्रा। आजकल के जो भी एडवांस एक्सेल शीट्स आप देख रहे हैं 2013 7 में हो गया, राइट, अभी जो एडवांस आ रहे हैं ये सारा कुछ ये इस तरह का है। पहले खाली सिर्फ एक्सेल एक्स आया करता था दोस्तों, ठीक है। चलिए, this is about the third video जहाँ पे हमने 50 क्वेश्चंस विद डिटेल एक्सप्लेनेशन मैंने आपको पढ़ाया है, ओके। तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर में नेक्स्ट 50 क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए take care, stay safe and thank you so much दोस्तों।